Rahul Gandhi की लोकसभा सदस्यता खत्म होने पर BJP सांसद Rajendra Agrawal ने News1 India से खास बातचीत में कहा है कि Rahul Gandhi को और कांग्रेस पार्टी को संवैधानिक संस्थाओं का सम्मान करना चाहिए।
कांग्रेस नेता Rahul Gandhi की लोकसभा से सदस्यता रद्द हो गई है। मानहानि मामले में उन्हें दो साल की सजा मिली थी, हालाँकि उन्हें जमानत मिल गया था। हमारे साथ बातचीत करने के लिए BJP सांसद Rajendra Agrawal जी हैं। सर, किस तरीके से इस फैसले को देखते हैं? चूँकि कानूनी प्रक्रिया रही है, लेकिन आज भी कांग्रेस पार्टी कहीं ना कहीं हमलावर है और लगातार कांग्रेस पार्टी के नेताओं के बयान आ रहे हैं कि ना झुके थे ना झुकेंगे।
कांग्रेस पार्टी की यही समस्या है और ये समस्या उनको नेतृत्व से प्राप्त होती है। इस सारे प्रकरण के अंदर आप ये देखें कि जो एरोगेंस है, जो अहंकार है राहुल जी का, उसने उनको इस जगह तक ला करके खड़ा कर दिया है। ये एरोगेंस दस साल पहले भी दिखाई दी थी, जब उनकी खुद की सरकार के प्रधानमंत्री जी ने कैबिनेट की सहमति से एक अध्यादेश लाने की तैयारी की थी। उसके इतिहास को सब हम जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने एक संज्ञान लिया था कि तीन महीने कन्विक्शन होने के बाद तीन महीने तक उस पर कोई कार्रवाई ना हो और जब तक जो अपील है उस पर फैसला ना हो तब तक उस पर कार्रवाई ना हो। उसको उसने कहा कि ये संविधान विरोधी है और उसने जो है उसको समाप्त किया। तो उसके बदलने के लिए अध्यादेश लाए थे, उसके अंदर दो साल के पाँच साल की बात भी थी और संज्ञान न लेने के लिए भी उसके अंदर प्रोविजन किया गया था, तुरंत संज्ञान लेने के लिए भी। परंतु राहुल जी ने उसी को अहंकार के कारण से, राहुल जी कोई अथॉरिटी नहीं थे, एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल कॉन्स्टिट्यूशनल वो काम कर रहे थे, वो मंत्रिमंडल के सदस्य नहीं थे। वैसे भी जिसको कैबिनेट ने पास किया हो वो अपनी बात कहते हो तो वहाँ कहते, हाँ, संगठन के माध्यम से माननीय प्रधानमंत्री तक पहुंचाते, तत्कालीन मनमोहन सिंह जी तक। परंतु उनकी जो एरोगेंस है, जो शायद उनको इस रूप में उनको लगता है कि हमारा जो परिवार है, हम हैं, ये किसी भी प्रकार के कानून से ऊपर हैं, उसके कारण से उस वक्त भी वो उन्होंने समस्या पैदा की। और अभी भी आप ये देखें उनका पिछले समय का जो व्यवहार है, चाहे वो संसद के अंदर हो चाहे वो संसद के बाहर हो, वो अनावश्यक झूठी बातें कह करके निकल जाते हैं और उसके विषय में किसी प्रकार का खेद भी व्यक्त नहीं करते। सब प्रकार की मर्यादाएँ तोड़ते हैं, देश के अंदर तोड़ते हैं, संसद के अंदर तोड़ते हैं, संसद के बाहर तोड़ते हैं, विदेश में तोड़ते हैं, लेकिन आउट ऑफ दिस एरोगेंस वो अपनी गलती स्वीकार नहीं करते। तो ये जो समस्या है इस परिवार से कांग्रेस के अंदर भी आ गई है। कांग्रेस के बहुत सारे नेता ऐसे हैं जो राहुल जी को ठीक नहीं मानते, परंतु उनकी व्यवस्था है कि उससे वो उस लाइन से वो अलग नहीं जा सकते। तो इसी कारण से आज ये हुआ है। संसद के पास कोई इसके अलावा कोई मार्ग नहीं है कि वो उनकी सदस्यता को भंग करे, तो जो हो गया है।
कांग्रेस कह रही है कि BJP Rahul Gandhi से घबरा गई थी, क्योंकि जिस तरीके से वो भारत जोड़ो यात्रा निकाल रहे थे, जिस तरीके से वो राजनीति कर रहे थे, जनता से जुड़ रहे थे, BJP घबरा गई है, इसलिए इस तरीके के काम हो रहे हैं। कोर्ट को भी कहीं ना कहीं कटघरे में कांग्रेस ने खड़ा कर दिया है। उदित राज कांग्रेस के नेता हैं, उन्होंने कह दिया।
देखिए, मैं फिर उसी बात को कहना चाहता हूं कि कांग्रेस की ये जो आ, सोच है ये बड़ी खतरनाक है। वो न वो कोर्ट को मानेंगे, न वो संसद को मानेंगे, न वो जो है किसी किसी चीज़ का सम्मान ही नहीं करेंगे। और देखा जाए तो Rahul Gandhi आज लाइबिलिटी हो गए कांग्रेस के लिए।
एक आखिरी सवाल रहेगा सर, उदित राज कांग्रेस पार्टी के नेता हैं, वो कह रहे हैं कि BJP दूसरे दलों के नेताओं पर इस तरीके से कार्रवाई कराती है, लेकिन अगर BJP में दाऊद भी शामिल हो जाए तो उसे क्लीन चिट दे देगी।
नहीं, ये तो एक ऐसा उनका सवाल है जिसका कोई जवाब नहीं दिया जा सकता। कोई किसी के खिलाफ कार्रवाई नहीं कर रहा है, कानून कार्रवाई कर रहा है। एक गलती की, उस गलती का संज्ञान लिया, कोर्ट ने संज्ञान लिया, मुकदमा चला, और कांग्रेस के पास तो योग्यतम और वरिष्ठतम वकीलों की फौज है, उन्होंने केस को लड़ा, उसके बाद एक निर्णय आया। तो इसमें कहाँ पार्टी आ गई? पार्टी का इसके अंदर कोई रोल नहीं है, सरकार का इसके अंदर कोई रोल नहीं है। एक न्यायिक व्यवस्था देश के अंदर है, एक गलती की और उसकी कोर्ट ने संज्ञान लेकर के आ, किसी ने अपील की, उसका संज्ञान लिया, उसके विषय में निर्णय आया, इतनी ही बात है ये। और यदि इस प्रकार के किसी प्रकरण के अंदर भारतीय जनता पार्टी से संबंधित व्यक्ति भी यदि आएगा, अब वो खतौली के विधायक इसके अंदर आए, उनकी सदस्यता रद्द हुई, तो इसमें ये पार्टी का विषय नहीं है, ये कानून का विषय है, संविधान का विषय है। और संविधान का सम्मान भी करने का करने की बात इनके मन में है तो उनको इन बातों को समझना चाहिए। कांग्रेस को अभी भी इस घटना के पश्चात समझना चाहिए, संभलना चाहिए, संवैधानिक व्यवस्थाओं का, संवैधानिक इंस्टीट्यूशंस का उनको सम्मान करने की आदत विकसित करनी चाहिए।
धन्यवाद सर। तो थे हमारे साथ BJP सांसद Rajendra Agrawal जी, जिनका साफ तौर पे कहना है कि कांग्रेस पार्टी को इस वाकये के बाद भी कहीं ना कहीं संवैधानिक संस्थाओं का सम्मान करना चाहिए। वीडियो राम त्रिपाठी के साथ पीयूष तिवारी।